पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के लिए कड़ी सुरक्षा के बीच मतदान प्रक्रिया की गई लगबग 74 हजार से अधिक मतदान के अंदरों पर सुरक्षा बल और अन्य बलों की तैनाती के गई थी पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के लिए आज सुबह 7 बजे से कड़ी सुरक्षा के बीच मतदान प्रक्रिया की गई लगबग 74 हजार से अधिक मतदान के अंदरों पर सुरक्षा बल और अन्य बल तैनाती फिर भी मतदान की शुरुआत हिंसा से हुई मुर्शिदाबाद के बेलडांगा में सत्ता रूड तुर्मुल कॉंग्रेस और कॉंग्रेस कार्यकरताओं के बीच जड़प में तुर्मुल कार्यकरता बाबर अली की मौत हो गई इससे इलाके में भारी तनाव की स्थिती थी यहां केंद्रिय टुकडी को भी जा गया कॉंग्रेस कार्यकरताओं को भी गोली लगी है कुछ बिहार के मतदान केंद्र में भी तोड फोड हुई है यहां मतपत्र लूट लिये गये है सिताई विधान सभा के ब्लॉक नमर एक से छे में 130 सरकारी प्राइमरी स्कूल में मतदान केंद्र के अंदर तोड फोड और आगजनी की गई आरोप है कि तुर्मुल कॉंग्रेस के कार्यकरताओं ने यहां कबजा कर लिया नदिया और दक्षिन 24 परगना से भी छिट पूट हिंसा की खबरे आ रही थी पंचाय चुनाव को लेकर हाइकोट काफी सक्त है हाइकोट राजे चुनाव आयोग को कई बार फटकार लगा चुका है यहां तक कहा है कि राजे के मुख्य चुनाव आयोगत राजपाल के पास जाकर इस्तिपास सौप दे ब्यूरो रिपोर्ट जी एस्टवी